Hello friends, good morning, welcome back my YouTube channel. Friends, आज बहुत दिनों के बाद धूप निकली है और जो कि हमारे Plants के लिए बहुत ही ज़रूरी होती है। Plants क्या हम सब के लिए ही सनलाइट बहुत ही इम्पोर्टेंट है, ये हमें ज़रूर चाहिए सनलाइट। इसी से हमें हमारे Plants की ग्रोथ होगी और फ्लावर्स भी आएंगे और पत्तियां भी तभी ग्रीन होंगी। तो फ्रेंड्स, आज हम इनमें एक fertilizer देंगे। आज ये देखिए, चार पाँच दिन से मैंने इनमें पानी नहीं डाला था, तो आज मिट्टी थोड़ी इनकी ड्राई है, तो आज हम ड्राई मिट्टी में ही देना चाहिए कोई भी fertilizer. तो फ्रेंड्स, इतने मेरे चुनमुन हैं कि इसमें मैंने बंद करके अपने पास रख लेती हूँ इनको। तो फ्रेंड्स, आइए शुरू करते हैं। ये देखिए, मैंने सरसों की खली दो तीन दिन पहले, तीन दिन हो गए हैं इसको भिगोया था मैंने पानी में। अब मैं इसको डाइल्यूट करूँगी। डाइल्यूट करके इसको पानी में मिला के इसको मैं Plants में दूँगी। इसमें मैंने नीम की खली भी मिलाई है और ये नीम की खली और सरसों की खली दोनों मिलाकर ये मैंने हाफ़ गिलास लिया है और तीन चार लीटर पानी में मैं इसको डालूँगी, क्योंकि इसको ज़्यादा नहीं डालना फ्रेंड्स। इसमें मैंने मिला लिया, तीन लीटर पानी होगा फ्रेंड्स। अब ये देखिए, मैं इसको अच्छी तरह से मिलाकर फ्रेंड्स सारे Plants में दे दूँगी। और इसका पानी ऐसा रखना है फ्रेंड्स, बस लाइट येलो सा पानी हो जाए, ज़्यादा डार्क नहीं होना चाहिए। ये हमारे Plants के लिए बेस्ट है। बस ऐसा पानी मैं इनमें सब Plants में दूंगी फ्रेंड्स, और इससे हमारे Plants को की ग्रोथ भी होगी और उस पर फ्लावरिंग भी शुरू होगी। इसको हम सब Plants में दे सकते हैं, मैं सब Plants में देती हूँ इसको, और आप भी इसको ज़रूर दीजिए। ये बहुत ही इनके लिए तो ये टानिक का काम करेगा फ्लावर प्लांट के लिए जो winter के हैं। वैसे तो मैं सब में डाल देती हूँ इसको, ये सबके लिए फ़ायदेमंद है क्योंकि ऑर्गेनिक है, ये कोई नुकसान नहीं देगा, ये केमिकल fertilizer नहीं है। तो और इसमें हमें साइड से पानी देना है फ्रेंड्स, ऐसे, ताकि ये पत्तियों पे ना गिरे, क्योंकि पत्तियों के लिए नुकसानदायक है। पत्तियां इससे अगर टच होंगी तो वहाँ से गल जाएंगी, नीचे से सड़ने लगेंगी पत्तियाँ। तो इसको इससे बचा कर देखिए, जो पत्तियाँ नीचे टच करती हैं मिट्टी में उनको हम तोड़ देना चाहिए उनको, नहीं तो हमारा प्लांट भी ख़राब हो सकता है इससे। तो फ्रेंड्स, आज बहुत अच्छा लग रहा है, धूप इतने दिनों के बाद निकली है तो बहुत खुशी होती है सनलाइट में हम सबको, जो कि हमारे लिए बहुत ही ज़रूरी है। मैं सब Plants में ये दे दूँगी फ्रेंड्स। और ये ड्राई जब हमारी मिट्टी होती है तभी ये वर्क करता है, इसलिए इसको ड्राई मिट्टी में ही कोई भी कंपोस्ट हम ज़्यादा देंगे तो वो जल्दी से असर करेगी हमारे Plants के ऊपर। मैं सारे Plants में दे दूँगी। बहुत दिनों से बहुत ही मतलब फ्लावर्स पे बिल्कुल, Plants पे बिल्कुल फ्लावर्स नहीं आ रहे हैं फ्रेंड। अब इससे इसकी ग्रोथ भी होगी और सनलाइट मिलेगी इनको तो ये अच्छे से हमें फ्लावरिंग देंगे।
तो फ्रेंड्स मैंने इसमें डाल लिया है वो पानी और मैं सब Plants में अब दे दूँगी, क्योंकि इससे पानी देना बहुत ईजी है। तो मैं इधर सारे Plants में अपने दे दूँगी फ्रेंड्स। ये देखिए तो मेरी बालकनी में बहुत अच्छी धूप आती है जब होती है तो बहुत अच्छी पूरे दिन धूप रहती है। इसी से मेरे Plants की बहुत अच्छी अच्छी ग्रोथ होती है। ये देखिए इधर मेरा अनार के भी मैंने लगा, और ये मेरे चुनमुन, ये देखिए बहुत चिल्लाते हैं यहाँ बैठ के, बहुत खुश होते हैं। इनको भी धूप ज़रूरी है, देनी चाहिए अपने पेट्स को भी। और इधर मेरे ये सारे Plants हैं, छोटे छोटे मैंने छोटे पॉट में लगाए हुए हैं फ्रेंड्स, और मैं सब में अब ये दे चुकी हूँ सारे Plants में। ये बहुत ही अच्छा fertilizer है और ऑर्गेनिक है, कोई इससे नुकसान नहीं होगा। तो फ्रेंड्स अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो फ्रेंड्स like ज़रूर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना फ्रेंड्स, ताकि मैं आगे आने वाले टाइम पे आपको अच्छी अच्छी वीडियो दे सकूं बनाकर और अच्छी जानकारी दे सकूं। जितना मुझसे होगा दोस्तों मैं अच्छी अच्छी जानकारी आपके साथ शेयर करूंगी, ताकि आप भी अपना ये शौक़ पूरा करें और गार्डनिंग ज़रूर कीजिए फ्रेंड्स। चाहे कम प्लांट लगाइए लेकिन लगाइए ज़रूर, क्योंकि ये लिए हमारे हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। तो thank you दोस्तों।